गिलहरी लाल रंग को नहीं देख सकती है तथा इसकी उम्र लगभग नौ साल होती है। उन्नीस सौ बानवे के cricket विश्व कप में इंग्लैंड को हराते हुए जिम्बाब्वे ने बड़ा उलटफेर कर दिया था। पहले बल्लेबाजी करते हुए जिम्बाब्वे ने सिर्फ 134 रन बनाए और इंग्लैंड का काम आसान कर दिया, लेकिन हुआ ऐसा नहीं। इंग्लैंड की टीम 125 रन पर ही ढेर हो गई। शतरंज दुनिया के सबसे ज्यादा दिमागी कसरत कराने वाले खेलों में से एक है। शतरंज का आविष्कार भारत में हुआ था। मनोवैज्ञानिकों का कहना है कि शतरंज खेलने से दिमाग की बौद्धिक क्षमता में सुधार आता है और जटिल प्रश्नों को सुझाने की शक्ति बढ़ती है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि दुनिया में अंग्रेजी भाषा में छपी दूसरी किताब शतरंज के बारे में थी। फ्रांस की राजधानी पेरिस में जितने व्यक्ति हैं उससे कहीं ज्यादा संख्या कुत्तों की है। यहाँ लोगों को मेट्रो में कुत्तों को साथ ले जाने पर कोई रोक टोक नहीं है। क्या आपको पता है कि जब आप बहुत खुशी में कोई गीत सुनते हैं तो उसकी धुन पर ध्यान देते हैं, लेकिन जब आप दुख में गीत सुनते हैं तो आप उसके शब्दों को समझते हैं। इंसान के शरीर पर मौजूद बैक्टीरिया की संख्या पृथ्वी पर मौजूद जीव जंतुओं की संख्या से कहीं ज्यादा अधिक है। दुनिया में 10 से 12 प्रतिशत लोग ही बाएं हाथों से लिखते हैं या अपना ज्यादातर काम करते हैं। महिलाओं की तुलना में 23 प्रतिशत ज्यादा पुरुष बाएं हाथ से काम करने वाले हैं। दुनिया की कुल जनसंख्या 8 बिलियन से अधिक है, जो सुनने में बहुत अधिक लगती है, लेकिन बता दें कि अगर हर इंसान कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हो जाए तो दुनिया की आबादी लॉस एंजल्स के अंदर फिट हो सकती है। शुतुरमुर्ग की आंखें उसके दिमाग से ज्यादा बड़ी होती हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है। शुतुरमुर्ग के दौड़ने की गति 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। रोड के किनारे लगी इन लाइटों को रोड स्टड कहते हैं और एक रोड स्टड की कीमत 1000 से 1500 तक होती है। स्विट्जरलैंड में दुनिया में सबसे अधिक चॉकलेट खाई जाती है। यहाँ हर व्यक्ति एक साल में 10 किलो के औसत से चॉकलेट खाता है। नवजात के जन्म लेने के 10 मिनट बाद ही उसका दिमाग विकसित हो जाता है। उसे पहचान हो जाती है कि ध्वनि या आवाज किस दिशा से आ रही है। विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खदान मिर्नी माइन है, जो पूर्वी साइबेरिया में है। इस खदान के ऊपर से गुजरने वाले हेलीकॉप्टर नष्ट हो जाते हैं। यह 1722 फीट गहरी और 3900 फीट चौड़ी है। यह विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मानव निर्मित होल है। पहले नंबर पर बिंघम कॉपर माइन आती है। न्यूजीलैंड ऐसा देश है जहां लोगों की जनसंख्या से अधिक भेड़ों की जनसंख्या है। यहां पर प्रति आदमी के हिसाब से छह भेड़ है।
लद्दाख में रहस्यमय एंटी ग्रेविटी हिल से एक छोटा सा हिस्सा है। मैग्नेटिक हिल गुरुत्वाकर्षण विरोधी प्रभाव के साथ, यह भारत की एकमात्र चुंबकीय पहाड़ी है जहां एक पीले रंग के नोटिस बोर्ड द्वारा चिन्हित किया गया है जो निर्देशों को बताता है और आपको अपनी कार को तटस्थ गियर पर सफेद पेंट द्वारा चिन्हित स्थान पर रखने के लिए कहता है। यह आपको विस्मय में छोड़ देगा क्योंकि आपकी कार अपने आप ऊपर की ओर बढ़ना शुरू कर देगी। उल्लेखनीय रूप से, मेढक भोजन निगलने में मदद करने के लिए वास्तव में अपनी आंखों का उपयोग करते हैं। जब मेढक अपनी आंखें झपकाता है तो उसकी आंखें नीचे की ओर धकेली जाती हैं, जिससे उसके मुंह की छत में एक उभार बन जाता है। यह उभार मेढक के मुंह के अंदर उसके गले के पीछे होके नीचे भोजन को निचोड़ता है। लोग हमेशा आश्चर्य करते हैं कि मोनालिसा की भौहें क्यों नहीं है। पास्कल कोटे नाम के एक इंजीनियर की बदौलत ये रहस्य सुलझ गया है। जब दा विंची ने मोनालिसा को चित्रित किया था तो उन्होंने वास्तव में उसकी भौहें भौहें का मतलब आंखों के ऊपर की हड्डी पर के रोए या बाल चित्रित की थी, लेकिन समय के साथ ये भौहें समय के साथ सफाई के कारण मिट गईं, जहां यह अब दिखाई नहीं दे रही है। दुनिया का सबसे पुराना लकड़ी का पहिया लगभग 5000 से अधिक वर्षों से है। ये 2002 में स्लोवेनिया की राजधानी जुबजाना से लगभग 12 मील दक्षिण में पाया गया था और अब इसे शहर के संग्रहालय में रखा गया है। रेडियो कार्बन डेटिंग का उपयोग पहिए की उम्र निर्धारित करने के लिए किया गया था, जो कि कहीं 5100 और 5350 वर्ष के बीच है। शराब के सेवन को लेकर बीते कई सालों में तमाम शोध हो चुके हैं। इनमें अलग अलग दावे किए गए हैं, लेकिन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने शराब को लेकर चौंकाने वाला दावा किया है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दावा किया है कि शराब की पहली बूंद पीने से कैंसर का खतरा शुरू हो जाता है। इसके साथ ही शराब पीने का ऐसा कोई भी पैमाना नहीं है जिसमें ये कहा जाए कि कितनी शराब पीना हानिकारक नहीं है।